हेलो बच्चों, हमने त्रिकोणमिति की पहली एक्सरसाइज आपको बता दी है 8.1 NCERT की। आज हम दूसरी एक्सरसाइज बताने जा रहे हैं, उसमें है कुछ विशेष कोणों पर sine cos tan cot cosec sec के मान निकालने। ठीक है, तो इसके लिए हम आपको एक टेबल समझा देते हैं, उसको समझने की कोशिश करिएगा, मान अपने आप याद हो जाएंगे। देखिए हम ये मान निकालने जा रहे हैं, देखिए तरीका मैं बता रहा हूं, साइन कॉस टेन मालूम हो जाएंगे तो और अपने आप मालूम हो जाएंगे। देखिए ये जीरो डिग्री, तीस डिग्री, पैंतालीस डिग्री, साठ डिग्री और नब्बे डिग्री, ये हमें मान निकालने हैं। ठीक है, और यहाँ पर हम कुछ लिखेंगे, इसलिए यहाँ भी हम लाइन ऐसे खींचे ले रहे हैं। अभी आगे बढ़ेगा इसमें, देखो ये जीरो डिग्री, तीस डिग्री, पैंतालीस डिग्री, साठ डिग्री और नब्बे डिग्री, इतने मान निकालने हैं। देखो सब तरीका क्या होता है, मान तो याद करने पड़ेंगे। यहां लिख दो जीरो, यहां एक, यहां दो, यहां तीन, यहां चार, कोई दिक्कत नहीं, दिक्कत है। आप इसको कर दो चार से भाग दे दो, चार से भाग देने पर तो ये क्या आएगा जीरो, ये आएगा एक बटे चार, ये आएगा एक बटे दो, ये आएगा तीन बटे चार, ये आएगा एक। अब इसमें वर्गमूल ले लो, इसका क्या ले लो वर्गमूल, तो जीरो का जीरो, एक बटे दो, एक बटे अंडर रूट दो, अंडर रूट तीन बटे दो और वन। यही आपके साइन थीटा की वैल्यू है। साइन जीरो डिग्री का मान जीरो, साइन तीस का मान एक बटे दो, साइन पैंतालीस एक बटे अंडर रूट दो, साइन साठ अंडर रूट तीन बटे दो और टेन साइन नाइन्टी वन। ठीक है, ये मान समझ में आ गए। अब हमें कितने निकाले हैं, अब कॉस थीटा निकालना है। कॉस थीटा में इस मान को पलट के लिख दीजिए, पहले ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, तो ये एक आ जाएगा, यहां under root three upon two आ जाएगा, यहाँ एक बटे अंडर रूट टू आएगा, यहाँ एक बटे दो आएगा, यहाँ जीरो आएगा। एक खास बात देख लीजिएगा, पैंतालीस डिग्री पे साइन और कॉस का मान बराबर है। एक चीज और देख लीजिएगा, साइन जीरो का मान जीरो है, साइन नब्बे का मान एक है, यानी कोण बढ़ने पर साइन का मान बढ़ रहा है। ठीक है, साइन कॉस जीरो का मान एक है और कॉस नाइन्टी का मान जीरो है, यानी कोण जीरो से नब्बे गया और मान वन से जीरो गया, यानी मान घट रहा है, ये ध्यान रखिएगा। अब क्या क्या आएगा देखिए, एक तो टेन हमको निकालना है, एक हमको कॉट निकालना है, एक हमको सेक निकालना है, एक हमको कॉसेक निकालना है। ठीक है, वैसे मान सब याद करने पड़ेंगे, टेबल भी याद करनी पड़ती है, अगर आपको ना मालूम हो तो समझ लीजिएगा। देखो ध्यान से, जब टेन थीटा निकालेंगे तो टेन थीटा होता है साइन थीटा बटे कॉस थीटा, तो जीरो बटे एक जीरो आएगा, इसको इसको भाग करोगे तो एक बटे अंडर रूट थ्री आएगा, इसको इसको करोगे एक आएगा, ये अंडर रूट थ्री आएगा, और जब वन को जीरो से करोगे तो अनंत आएगा, ठीक। इसके बाद cot theta, cot theta, cot tan का उल्टा होता है, तो जीरो का उल्टा अनंत, एक बटे अंडर रूट थ्री का उल्टा अंडर रूट थ्री, वन का उल्टा वन, अंडर रूट थ्री का उल्टा एक बटे अंडर रूट थ्री और अनंत का उल्टा जीरो। इसके बाद आपको निकालना है सेक थीटा, सेक कॉस का उल्टा होता है तो इसको पलट दो, वन का उल्टा वन, इसका उल्टा दो बटे अंडर रूट थ्री, इसका उल्टा अंडर रूट टू, इसका उल्टा टू और जीरो का उल्टा अनंत, इनफाइनाइट होता है। इसके बाद कॉसेक थीटा आएगा, कॉसेक साइन का उल्टा होता है तो जीरो का उल्टा इनफाइनाइट, वन बाई टू का उल्टा टू, इसका उल्टा रूट टू, इसका टू बाई रूट थ्री और वन का उल्टा वन। तो ये आपके साइन से लेकर के कॉसेक के जीरो डिग्री तीस पैंतालीस साठ नब्बे ये मान है और ये मान किताब में लिखे हुए हैं, ठीक है। इन्हें आप पढ़ लीजिएगा, याद कर लीजिएगा, ठीक है। अब हम एक्सरसाइज 8.2 लेकर के चल रहे हैं, उसमें चार ही क्वेश्चन है लेकिन कई पार्ट उसमें हैं, उनको समझने की कोशिश करिएगा। देखिए एक्सरसाइज 8.2 NCERT आपकी मैथमेटिक्स की किताब का 8.2 का पहला क्वेश्चन। इसमें कह रहे हैं कुछ मान निकालना है। पहले का पहला पार्ट कह रहे हैं साइन 60 डिग्री इंटू कॉस 30 degree plus sine 30 degree cos 60 degree का मान निकालिए। पहले तो आप इस वीडियो को रोकिए थोड़ा सा, रोक करके इसको निकालिए अपने आप, चीटिंग बाद में करना, पहले इसको निकाल लो, तब तक हम इस पेन को खुराक दे देते हैं इसको। देखिए कुछ पार्ट हम करेंगे, कुछ पार्ट अपने आप करेंगे। साइन 60 का मान कितना होता है? Under root three upon two. Cos thirty का मान under root three upon two plus sine thirty one upon two, cos sixty one upon two. गुणा का विधि मालूम है, पहले इसका गुणा होगा, under root three under root three का गुणा थ्री होगा, दो दूनी चार होगा, एक बटे चार होगा, चार लघुत्तम होगा तो तीन प्लस एक बटे चार होगा, चार बटे चार होगा, मान क्या आएगा इसका? वन आ जाएगा। ये तो पहला क्वेश्चन हो गया, ठीक है। अब इसका सेकेंड पार्ट देखिए, जब कोई क्वेश्चन आए पहले अपने आप लगाइए, जब ना आए तब आप इस यहाँ पर जो है देखिएगा। सेकेंड क्वेश्चन, Two tan square forty five degree plus cos square thirty degree minus sine square sixty degree. देखिए टू टेन फोर्टी फाइव का मान होता है एक, तो एक का स्क्वायर कर दोगे, प्लस कॉस थर्टी का मान होता है रूट थ्री अपान टू, इसका स्क्वायर कर दोगे, और साइन सिक्सटी का रूट थ्री अपान टू, इसका स्क्वायर कर दोगे, तो यह आएगा दो प्लस तीन बटे चार माइनस तीन बटे चार, ये कट जाएगा, तो इसकी वैल्यू क्या आ गई दो। तो इसके और पार्ट लगाएंगे, थर्ड अपने आप करेंगे, फोर्थ पार्ट देखिएगा, पहले का फोर्थ पार्ट क्या कह रहा है, sine thirty, sine thirty degree plus tan forty five degree minus cosec sixty degree upon sec thirty degree plus cos sixty degree plus cot forty five degree. अब मान टेबल में आपको दिए गए हैं, वो आप उससे देख करके रखेंगे। पहले हम अंश की वैल्यू रखते हैं। साइन थर्टी का मान होता है एक बटे दो, टेन पैंतालीस एक और कॉसेक सिक्सटी, देखो sine sixty root three by two, तो कॉसेक की टू बाई रूट थ्री, ये तो हो गया अंश, और यहाँ लग, लग दो डिवाइड का साइन। अब आया sec thirty, sec thirty tan thirty का उल्टा, सॉरी कॉस थर्टी का उल्टा, cos thirty root three by two, इसका मान टू बाई रूट थ्री हो गया, cos sixty one by two हो गया, कॉट फोर्टी फाइव वन हो गया। इसको हल करिए, यहाँ पर रूट थ्री हो गया एलसीएम, रूट थ्री नहीं टू रूट थ्री, ठीक है, तो यहाँ पर टू है तो यहाँ रूट थ्री आ जाएगा, यहाँ पर टू रूट थ्री आ जाएगा, यहाँ पर फोर हो जाएगा, डिवाइडेड बाई यहाँ एलसीएम क्या हो जाएगा टू रूट थ्री, यहाँ पर फोर हो जाएगा, यहाँ पर रूट थ्री हो जाएगा, यहाँ पर टू रूट थ्री आएगा। इसको हल करें क्या आएगा, four root three minus four upon two root three, भाग करना है फोर प्लस, सॉरी ये थ्री रूट थ्री आएगा, three root three upon two root three, इसको उल्टा करके लिख दो भाई, ये गुणे का साइन बन जाएगा, तो three root three minus four upon two root three multiply two root three, ये रूट थ्री है, upon four plus three root three, ये कट गया, तो आ गया आपका three root three minus four upon three root three plus four. इसको कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है, यहीं पर आंसर छोड़ सकते हैं, लेकिन चाहे तो इसके, अ, संयुग्मी से गुणा करके ऊपर नीचे इसको हल कर सकते हैं, ठीक है। इसका अगला पार्ट अपने आप करेंगे। अब देखिए सेकेंड क्वेश्चन, वैसे रूट नीचे लिखा नहीं जाता है, इसके संयुग्मी से गुणा करके लिख दीजिएगा। देखो सेकंड क्वेश्चन में कह रहे हैं कि करेक्ट आंसर बताइए और अपना आंसर बताओ सही है कैसे आप कहेंगे। देखो दूसरा क्वेश्चन है, किताब सामने रख लीजिएगा। Two tan thirty degree upon one plus tan square thirty degree. पहले मान रखते हैं हम। देखिए टेन थर्टी का मान होता है एक बटे under root three, one plus, और जब इसका स्क्वायर करोगे तो एक बटे तीन आ जाएगा। अब देखिए ऊपर क्या लिखा है, दो बटे अंडर रूट थ्री, और नीचे क्या हो जाएगा फोर बाई थ्री। इसको हल करिए तो दो बटे under root three into four by three. देखिए तरीका क्या होता है, ये दो दूनी चार कट गया, यहाँ थ्री बचेगा, यहाँ दो अंडर रूट थ्री बचेगा। नीचे से रूट हटाना होता है तो रूट थ्री से ऊपर नीचे हमने गुणा कर दिया, कोई दिक्कत नहीं। तो ऊपर हो गया थ्री रूट थ्री, नीचे हो गया टू इंटू थ्री, तो root three into root three three हो जाएगा, थ्री थ्री कट जाएगा, ये आ गया रूट थ्री बाई टू। अब आपके पास कुछ करेक्ट कुछ अल्टरनेट दिए हैं। पहला मान दिया है साइन सिक्सटी, तो साइन सिक्सटी का मान रूट थ्री होता है, रूट थ्री बाई टू होता है, यानी ये साइन सिक्सटी के बराबर होगा। तो आपको इन्होंने इसको सॉल्व करना है और इसके मान के बराबर कुछ मान दिए गए हैं उसको देखना है, ठीक है। इसके भी सेकेंड पार्ट अपने आप करेंगे। इसका थर्ड पार्ट देखिएगा, थर्ड पार्ट देखिए, दूसरे का थर्ड पार्ट कह रहे हैं साइन टू ए बराबर sine A, two sine A, sine two A बराबर टू साइन ए, तो बताइए ए का मान क्या होगा। ये कह रहे हैं जीरो होगा कि तीस होगा कि पैंतालीस होगा या साठ होगा, ठीक है। अगर मैं जीरो रख देता हूं, तो ए बराबर जीरो रखते हैं, तो लेफ्ट हैंड साइड का मान क्या आएगा, साइन टू इंटू जीरो, यानी कि साइन जीरो, और साइन जीरो का मान जीरो हो जाएगा। जब राइट हैंड साइड में रखेंगे, राइट हैंड साइड में तो आएगा two into sine zero, two into sine zero zero value क्या आ गई जीरो। यानी आपने क्या देखा कि left hand side is equal to right hand side. इसका मतलब ये किसके लिए सही है, जीरो के लिए सही आएगा, ठीक है। फोर्थ पार्ट हल कर लेंगे, अपने आप वैल्यू इसकी निकल आएगी। अब देखिए थर्ड क्वेश्चन, एक एक्सरसाइज आज हम बताए दे रहे हैं 8.2, इसके बाद नेक्स्ट डे नेक्स्ट एक्सरसाइज बताएंगे। देखिए इसमें लिखा है tan A minus A plus B बराबर अंडर रूट थ्री है। थर्ड क्वेश्चन देखिए, लिखा है tan A plus B बराबर अंडर रूट थ्री। अब बताइए अंडर रूट थ्री टेन में किसका मान होता है? तो आप कहेंगे टेन सिक्सटी डिग्री का मान होता है। तो ये हो गया टेन सिक्सटी डिग्री और ये हो गया टेन ए प्लस बी। जब दोनों तरफ तुलना करेंगे तो यहाँ कोण ए प्लस बी, यहाँ सिक्सटी, तो ए प्लस बी का मान क्या आएगा? सिक्सटी आएगा। ये पहला समीकरण हो गया। अच्छा, टेन ए माइनस बी का मान दिया है one by root three. One by root three किसका मान होता है? टेन थर्टी का मान होता है। टेन ए माइनस बी, जब यहां तुलना करेंगे तो ए माइनस बी का मान क्या आएगा? थर्टी डिग्री। अब इन दोनों समीकरणों को हल कर लीजिए और ए अब बी का मान निकल आएगा। तो समीकरण, चूंकि देखिए गुणांक बराबर है तो डायरेक्ट लिख लिख दीजिए समीकरण एक और दो को हल करने पर, हल करने पर जरा इसको हल करिए, तब तक इसको हम खुराक दे दें इसको, ये खाना बहुत खा रहा है। ऊपर नीचे लिख दीजिएगा और ए और बी में से किसी एक को काट दीजिए। ये देखिएगा कैसे कटेगा जोड़ने पर या घटाने पर। देखिए हम हल कर रहे हैं। देखिए ए प्लस बी हमने ऊपर लिख दिया बराबर साठ और ए माइनस बी हमने नीचे लिख दिया बराबर तीस। दोनों को जोड़ दीजिए, जोड़ने पर ये बी कट जाएगा, ये टू ए आएगा, छः तीन नौ नब्बे आएगा, ए का मान आएगा नब्बे बटे दो, यानी ए कितना आ गया पैंतालीस डिग्री। अब ए का मान उठाइए और समीकरण एक में रख दो। ए का मान समीकरण एक में रखने पर तो A plus B is equal to sixty, A है पैंतालीस plus B is equal to sixty, तो बी का मान कितना आएगा पंद्रह। तो ये ए और बी का मान निकल आया, ठीक है। इसके बाद चौथे क्वेश्चन में इन्होंने कहा है कि ये सत्य असत्य बताना है और अपने आंसर को वेरीफाई करना है कि सही है या गलत है। ऐसा नहीं आपने कहा सत्य, आंसर देगा सत्य, बोले हाँ हाँ सत्य, असत्य, आंसर देगा सत्य, बोले हाँ सत्य, ऐसा नहीं चलेगा। देखिए क्या क्वेश्चन बता रहा है, पहला पार्ट देखिए। पहला पार्ट कह रहे हैं कि साइन ए प्लस बी बराबर sine A plus sine B होता है कि नहीं होता है। आप कहेंगे वैसे तो नहीं होता है, लेकिन हमको कैसे मालूम? कोई भी दो कोण आप मान लीजिए, हमने यहां मान लिया, माना ए का मान ले लिया हमने सिक्सटी और बी का मान ले लिया हमने थर्टी। अब हम लेफ्ट हैंड साइड में रखेंगे मान और राइट हैंड साइड में लिखेंगे मान। देखो एल एच एस लेके हम चल रहे हैं, sine A plus B sine sixty plus thirty sine ninety, और इसका मान क्या होता है वन।
राइट हैंड साइड ले लो, क्या आएगा, sine sixty plus sine thirty, sine sixty का मान root three by two, sine thirty one by two, root three plus one by two. यानी आपने क्या देखा कि left hand side is not equal to right hand side, अतः यह जो दिया गया स्टेटमेंट है वो गलत है, फॉल्स हो गया। इसके बाद लिखा है थीटा में वृद्धि के साथ साइन थीटा बढ़ता है, अभी हम बता चुके हैं जैसे थीटा बढ़ता है साइन का मान बढ़ता है, सही बात है। थीटा में वृद्धि के साथ कॉस बढ़ता है, जी नहीं, कॉस घट रहा था। थीटा के सभी मानों के लिए साइन, यानी सेकेंड पार्ट सही है, ट्रू है, ये तो राइट याद करना है। क्यों? क्योंकि साइन जीरो का मान जीरो है और साइन नाइन्टी का मान वन है, कोण बढ़ा वैल्यू भी बढ़ी, ठीक है। तीसरा पार्ट फॉल्स है। चौथा पार्ट कह रहे हैं कि थीटा के सब मान के लिए साइन थीटा बराबर कॉस थीटा है, जी नहीं, केवल 45 डिग्री के लिए हमने अभी देखा था मान बराबर होता है। और दूसरा बात कहा गया कोण ए पर कॉट ए परिभाषित है। देखिए कोण ए जब जीरो करेंगे तो कॉट ए जो होता है टेन का उल्टा होता है, तो वन अपान टेन जीरो, और टेन जीरो का मान जीरो होता है तो अनंत हो जाएगा, अतः यह परिभाषित नहीं है, यानी ये गलत है, ठीक है। एक चीज और, अभी हमने बताया कि थीटा बढ़ने पर साइन बढ़ता है। एक बात ध्यान रखिएगा, जितने भी त्रिकोणमितीय फलन सी से स्टार्ट होते हैं, यानी कॉस, कॉट और कॉसेक, इन सब में थीटा बढ़ेगा तो मान घटेगा, और जो अन्य बचे हैं उसमें थीटा बढ़ने पर मान बढ़ता है। तो ये कर लीजिएगा। इसके बाद in next video. Okay, thank you.